बॉलिवुड के दिगज निर्मादा निर्देशा करन जो हर इन दिनों अपने नए शोग कॉफी विद करन सीजन सिस फीट में काफी व्यस्त हैं करन आए दिन इस शोग की खबरों को लेकर सुर्कियों में बने रहते हैं हाल ही में करन के इस शोगर दिपका पादुकोन और आलिया भटने साथ में इंट्री ली थी करन ने दिपका के साथ अपनी इस खास मुलाकात का विडियो अपने सोशल मीडिया आकाउंट पर भी साजहा किया था वहीं आपको बता दें दिपका और करन जोहर एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त हैं जो अपनी हर बातें एक दूसरे से साजहा करते हैं नव भारत टाइम्स की एक रिपोर्ट के अनुसार करन जोहर ने दिपका पादुकोन से एक ऐसी बात साजहा की थी जो उन्होंने अपनी मां को भी नहीं बताई थी जी हाँ हाली में ये खबर सामने आई है कि करण ने अपने दोनों बच्चों येश और रियही के बारे में सबसे पहले देपिका को फोन कर जानकारी दी थी और एक्ट्रेस ने भी करण के इस राज को किसी को न बताने का वच्चन दिया था यहां तक कि करण ने ये बात अपनी मां को भी नहीं बताई थी